बागेश्वर से एक दिल धहला देने वाला मामला सामने आया है जहां एक भतीजी नदी में खूदी तो चाची भी भतीजी को बचाने के लिए नदी में खूद गई लेकिन पानी के तेज भहाब में दोनों भै गए गए दरसल रविवार की दोपैर करीब डेड़ बजे जिला मुख्याले से लगे स्याल डोबा निवासी 25 साल की जोती ने अग्यात कार्णों के चलते सर्यू नदी में खूद गा दी इस दोरान उसे बहता देज सांथ में चल रही उसकी चाची 42 साल की जीवंती देवी ने भी उसे बचाने के लिए नदी में छलांग लगा दी लेकिन पानी के तेज भहाब के चलते दोनों ही नदी की तेज धारा में भै गए गए जिसके बाद गटना की सूचना परीजनों और पुलिस को दी गई वही सूचना मिलते ही कोदवाली पुलिस और स्जारेफ की टीम मौके पर पहुंची जिसके बाद विकास भवन से लेकर विलोना तक रेस्क्यू अभ्यान चलाये गया लेकिन पुलिस और स्जारेफ की टीम को सफलता नहीं मिली इस दुरान मामले में कोतवाल जग्दीर धग्रियाल ने बताया कि जोती ने पहले नदी में छलांग लगाई उसे बचाने के लिए उसकी चाची भी फूद गई ऐसे में पहली नजर से ये मामला आत्मत्या का लग रहा है हाला कि मामले की जांच की जा रही है जब तक दोनों नहीं मिल जाते तब तक कुछ भी कहना सही रही है वहीं घटना की सूष्णा मिलते ही परीजन भी मौके पर पहुंच गए हैं जिनसे पुलिश की और से पूछताच की जा रही है